दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि paytm एक डिजिटल वॉलेट है जिसकी मदद से हम किसी को भी ऑनलाइन पैसे भेज सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि paytm एक paytm payment bank भी है जहां पर आपको बैंकिंग की सारी सुविधा मिलती है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि paytm Me Fixed Deposit कैसे कराएं। लेकिन इससे पहले आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके इतना ज़रूर बताइए कि आप लोगों का बैंक अकाउंट कौन सी बैंक में है। तो अब जान लेते हैं कि paytm में एफडी कैसे कराते हैं। दोस्तों, एफडी का मतलब होता है फिक्स्ड डिपॉजिट। अगर आप किसी भी बैंक में जाते हो और वहां पर फिक्स्ड डिपॉजिट करवाते हो, इसका मतलब ये होता है कि आपने कुछ चुनिंदा सालों के लिए अपनी एक फिक्स्ड डिपॉजिट करवाई है जिसके ऊपर आपको चुनिंदा रिटर्न मिलते हैं। तो अगर आप अपनी paytm में भी एफडी कराना चाहते हो तो paytm payment bank ने भी इसका ऑप्शन आपको दिया हुआ है। तो paytm में आप एफडी करा सकते हो बिल्कुल ऑनलाइन अपने घर बैठे। तो इसे कैसे करना है इसके बारे में हम जानते हैं। तो दोस्तों, paytm में एफडी कराने के लिए आपको सबसे पहले paytm का केवाईसी करना होगा। तो आप paytm ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए, अपना साइनअप कर लीजिए, अपना मोबाइल नंबर और अपना नाम डाल के। उसके बाद आपको किसी नियरेस्ट paytm केयर सेंटर में जाकर वहां पर अपनी paytm केवाईसी पूरी करानी होगी। तो जैसे ही आप paytm केवाईसी करा लेंगे तो आपका फर्स्ट स्टेप पूरा हो जाता है और उसके बाद आपको paytm payment bank में एक अकाउंट ओपन करना होगा। ये आपका एक सेविंग अकाउंट होता है जिस पर आपको ढाई परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट भी मिलता है। तो दोस्तों, जो भी बैंक अकाउंट में आप जाते हो और अपना सेविंग अकाउंट खुलवाते हो, उसी तरह से आपको paytm payment bank का एक ऑप्शन मिलेगा paytm ऐप के अंदर, वहां पर अपना बैंक अकाउंट ओपन करना है। ये बस ऑनलाइन है, इसमें आपका जो मोबाइल नंबर होता है वही आपका अकाउंट नंबर भी बन जाता है। तो आपके लिए आसानी होगी अगर आप paytm payment bank में ऑनलाइन अपना सेविंग अकाउंट खुलवा ले तो। और इसकी मदद से आप किसी को भी ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हो, क्योंकि ये बिल्कुल नेट बैंकिंग की तरह ही वर्क वर्क करता है, क्योंकि paytm payment bank पूरी तरह से ऑनलाइन है। और इसमें आपका सेविंग अकाउंट में जो भी बैलेंस बचता है उस पर आपको ढाई परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट रेट भी मिलता है। तो दोस्तों, आपको जैसे ही आपका paytm payment bank में अकाउंट बन जाएगा, जो कि आपका सेविंग अकाउंट खुलेगा, उसके बाद आप अपने बैंक अकाउंट वाले पेज पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको वहां पर एफडी का एक ऑप्शन मिलेगा। तो एक बार अगर आपने paytm payment bank का अकाउंट बना लिया तो उसके बाद आप जब भी paytm ऐप को ओपन करेंगे तो वहाँ पर पेमेंट बैंक का एक ऑप्शन आएगा। उसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यानी कि paytm bank के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप अपने paytm के बैंक अकाउंट वाले पेज पे पहुंच जाएंगे और वहां पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। तो वहां पर आपको एक फिक्स्ड डिपॉजिट का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप अपना फिक्स्ड डिपॉजिट paytm के साथ ओपन कर सकते हैं। दोस्तों paytm FD पर आपको साढ़े पाँच परसेंट सालाना का ब्याज देता है। इसमें आप सौ रुपये से भी अपनी एफडी करवा सकते हो। मतलब अगर आपके पास सौ रुपये है तो उसकी भी आप एक साल की एफडी करवा सकते हो। तो दोस्तों paytm एक डिजिटल वॉलेट ही नहीं बल्कि एक पूरा डिजिटल बैंक बन चुका है। तो आप इससे रिलेटेड बैंकिंग के जो भी आपके काम है वो सारे काम आप कर सकते हैं। paytm payment bank में अकाउंट ओपन करवाने के बाद आपको एक वर्चुअल डेबिट कार्ड भी मिलता है, जिसका इस्तेमाल करके आप ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज के वीडियो में हमने जाना कि paytm me fixed deposit कैसे कराए। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और व्हाट्सएप ग्रुप में और भी अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी कोई नया वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरह का प्रश्न पूछने के लिए नीचे कमेंट करें। दोस्तों अगर आप लोग चाहते हो कि आपके किसी टॉपिक के ऊपर भी मैं कोई वीडियो बनाऊं तो वो टॉपिक आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो।